अब इसे क्या बताऊं मैंने शादी क्यों नहीं की।
ये सीन देखकर तो यार मैं भी यही समझा था कि इसका तो जब ही इसकी शादी नहीं हुई।
मेरी लेस खुली है इडियट्स।
वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो सिर्फ आप लोगों को एंटरटेन करने के लिए है, तो इसे अपने पे ना लेना और बस चिल मार के इस वीडियो को पूरा देखो।
Heart and your mind.
तुमने Sins Finder को सब्सक्राइब किया? हाँ हाँ किया। तो अब घंटे को भी दबा दो। शुरू में सूर्या की माँ अपने शोहर को फ़ोन करके बोलती है,
अरे तुम अभी तक ऑफिस में हो?
वाह भाई, मतलब इसे कैसे नज़र आ रहा है कि ये अभी तक ऑफिस में है? लगता है इसकी तीसरी आँख खुली है शायद। मतलब कहीं बाहर या फिर ऑफिस से निकलकर रास्ते में भी तो हो सकता है, लेकिन नहीं। यार अगर इन्हें इनकी फैमिली पिक्चर ही दिखानी है तो थोड़ा करीब से तो दिखाओ भाई, मतलब नज़र ही नहीं आ रहा कि इनका बेटा इस मूवी का हीरो है कौन। और यहाँ इतने ख़तरनाक तरीके से बम फटता है, सब कुछ उड़ जाता है, लेकिन ये किताबें पता नहीं क्यों टस से मसी नहीं हो रही।
15 सालों से ये 40 स्लीपर एजेंट इंडिया में छुप कर रह रहे हैं।
सर 15 साल से नहीं 14 साल से रह रहे हैं, क्योंकि ये 2007 में इंडिया आए थे और मूवी 2021 को, तो अब लगा लो तुम खुद ही हिसाब।
ये सोचना चाहिए कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई।
अब यार इसकी स्टोरी इससे किसने पूछी है जो ये बहाने बहाने से हमें अपनी स्टोरी बताना शुरू हो गया।
उसके वालिद का गला काट दिया गया, उसकी अम्मी की जान ले ली, उसकी बहन के साथ।
यहाँ देखो ये हेलीपैड वाइट है, लेकिन कैमरा एंगल चेंज होने पर अब ये येलो हो गया, और इसके आगे ये एक लाइन भी है, और अब कैमरा एंगल चेंज होने पर अब वो लाइन भी यहाँ से गायब। यहाँ दूर दूर तक तो कोई गाड़ी मुझे नज़र नहीं आ रही। फिर जब सूर्या हेलीकॉप्टर से नीचे आता है तो अब गाड़ियों की लाइन ही लग जाती है, और अब वो सर्किल हेलीकॉप्टर के नीचे से ही गायब हो गया।
क्या मैं आप लोगों के साथ एक सेल्फी ले सकती हूँ?
फिर जब ये सेल्फी ले रही थी तो रियाज का हाथ देखो कहाँ है, और अब सेल्फी लेने के बाद इसका हाथ तो यहाँ इसकी कमर पर है। रियाज अभी कुछ ही देर पहले इससे पूछ रहा था कि और अब कुछ ही सेकंड्स में ये ऊपर भी पहुंच गया, वो भी रॉकेट लॉन्चर लेकर।
क्या लेंगे सर?
नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
पता नहीं कहाँ से आया है ये इसके पास, शायद ऐसे ही रेस्टोरेंट में पड़ा रहता है ये रॉकेट लॉन्चर, जब ये इतनी जल्दी उठा कर ले आया। और फिर रॉकेट मारने के बाद इस बस को देखो, और अब देखो अचानक पूरी ही घूम गई। और इस बस का साइड मिरर बंद होता है, फिर कैमरा एंगल चेंज होते ही ये अपने आप खुल जाता है। और इस बस पर आग सिर्फ यहाँ आगे ही लग रही है, और अब कैमरा एंगल चेंज होते ही यहाँ साइड पर भी लग गई। और फिर रियाज का पीछा करते करते सूर्या इसके पीछे से पता नहीं कहाँ गायब हो गया, और अब सूर्या के आगे से रियाज गायब हो गया। फिर नीचे कूदते ही अचानक पता नहीं कहाँ से आ गया। सूर्य यहाँ इस कोने पे कूदते ही इतनी लंबी छलांग कैसे मार लेता है? इस लंगूर की तो ये छलांगें मुझे समझ ही नहीं आ रही हैं। और ये अभी जिस छत पे कूदा था, कैमरा एंगल चेंज करके फिर से उसी छत पे कूदते हुए दिखा रहे हैं।
चुतिया समझा मेरे को।
यहाँ सीढ़ी के पास देखो कोई भी नहीं है, फिर अचानक से ये बंदा और ये औरत पता नहीं कहाँ से प्रकट हो जाती है। अबे इसे क्या हो गया अबे?
Spiderman Spiderman तूने चुराया मेरे दिल का चैन।
चलो इसे छोड़ो और यहाँ देखो, जिस छत पर ये चढ़ रहा है यहाँ एक पानी की टंकी है और ऊपर चढ़ते ही वो टंकी वहाँ से गायब और फिर वापस आ गई। और इसमें इतनी जान कहाँ से आ गई जो इसने इतनी भारी सीढ़ी उठाकर एक साइड से पकड़ के घुमाकर यहाँ फेंक दी। और यहाँ देखो अभी कुछ भी नहीं है, फिर कैमरा एंगल चेंज होते ही यहाँ ये चादर और डब्बे पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। अबे यार ये इतनी देर से उछलता कूदता लंगूरों की तरह इसके पीछे भाग रहा है, लेकिन इसका चश्मा क्यों नहीं गिर रहा? और अब तो हद हो गई यार, मतलब इसको पकड़ के इतना नीचे कूदा और इस टेबल में घुस गया और अभी भी इसका चश्मा नहीं उतरा।
सब कुछ पता लगा लिया मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके।
और इसके ड्रामे तो देखो, अबे उस हाथ से इसकी टांग को हटा दे, क्यों अपने आप को अजियत दे रहा है यार। जितना ये एक दूसरे को मार नहीं रहे जितनी आवाजें आ रही हैं। यहाँ देखो सूर्य ने इसे लात मारी और कैमरा एंगल चेंज होने पर तो वो इतना दूर उठ रहा है, तो ये पता नहीं क्यों उछल कर मटकों पर गिर गया। अबे मटकों पे गिरा था तो इतने सारे मटके टूटे थे, लेकिन यहाँ तो कोई टूटा हुआ मटका नजर ही नहीं आ रहा। ये मटका हाथ में लेकर क्यों खड़ा हो गया? और सूर्य ने लात मारी और मटका टूट गया। अबे उसे प्रैक्टिस करवा रहा था क्या?
And his name is John C.
अब ये क्या है भाई, मतलब वो इससे पहले ही गाड़ी लेकर भाग गया था और ये सूर्या गलियों में घुसता हुआ इससे पहले ही यहाँ पहुंच गया।
कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं।
अरे इसका चश्मा तो लड़ते लड़ते गिर गया था, तो ये चश्मा कहाँ से निकाल कर पहन रहा है? लगता है ये अपनी जेब में एक एक्स्ट्रा चश्मा भी रखता है। चलो यार सूर्या का तो समझ आ रहा है कि वो हीरो है, जैसे तैसे पीछे भाग भाग कर वो यहाँ तक पहुँच गया, लेकिन ये लोग इससे पहले यहाँ कैसे पहुँच गए? अब यार ये भी तो पुलिस वाला है, तो फिर ये खुद क्यों नहीं मार रहा गोली, सूर्या को क्यों दे रहा है? और अगर ये केस नहीं पकड़ता, पिस्तौल नीचे गिर जाती, तो फिर तो रियाज इन सबको उड़ाता हुआ ही निकल जाता। इसे अगर कार के टायर में ही गोली मारनी है तो पिस्तौल का मुंह तो नीचे रख, सामने कहाँ निशाना लगा रहा है यार। गाड़ी तो इसके बिल्कुल सामने से आ रही थी, तो फिर गोली कार के साइड पे यहाँ टायर पे कैसे लग गई?
यार तुम गाड़ी तो ठीक कर देते हो मगर पैसों की बात तो करते ही नहीं।
यानी कि ये बंदा इससे अपनी गाड़ी बनवाता रहता है, तो फिर इसने इसकी कटी हुई उंगलियों के बारे में भी तो पूछा होगा ना, लेकिन ये हमें दिखाने के लिए फिर पूछेगा ताकि हमें सही से नजर आए कि भाई इसकी उंगलियां कटी हुई हैं।
तुम्हारी दोनों उंगलियां कटी कैसे?
क्या साबित करना चाहता है तू?
यहाँ ये अपनी 9 साल पहले की स्टोरी याद कर रहा है, लेकिन सब 9 साल पहले वैसे ही थे क्या? अगर यहाँ नीचे 9 इयर्स अगो लिखा हुआ नहीं आता तो हमें तो पता ही नहीं लगता कि ये 9 साल पहले की स्टोरी चल रही है।
अगर आप नहीं होते ना, मैं इनको पुलिस की नौकरी नहीं करने देती।
वाह, मतलब कि ये मोटा शादी से पहले कोई और जॉब करता था, फिर इसकी बीवी ने इसे परमिशन दी कि पुलिस की नौकरी कर ले क्योंकि Sooryavanshi तुझे सेफ रखेगा। वाह। यहाँ इस सस्ते गुंडे सूर्य को देखकर वापस अपनी गाड़ी पीछे भगाते हैं, लेकिन इसने घेर तो अगला वाला मार दिया, तो फिर गाड़ी पीछे कैसे चली गई? बल्कि इसे तो आगे घुस जाना चाहिए था। सूर्य हर बंदे को कार उल्टी करके ही क्यों मारता है? पहले रियाज को कार उल्टी करके पकड़ा था और अब इस बंदे को कार उल्टी करके मार रहा है। सूर्य जब कार में था तब इसके बेटे को गोली लगी थी, तो इसे पता नहीं चला होगा क्या? लेकिन नहीं, कार से निकला, फिर जाकर सुकून से इस बंदे को मारा, फिर आराम से फारिग होने के बाद अब इमोशनल सीन शुरू।
अभी 150 रुपये का चश्मा कहाँ फेंक कर भाग रहा है? इसे जेब में रख के ही भाग ले। चल ठीक है, मुझे पता है कि इसकी जेब में एक और एक्स्ट्रा होगा।
कल मालदीव्स की फ्लाइट में अजय गुप्ता के नाम से एक आदमी आने वाला है।
ठीक है, समझ गया।
उसे पिकअप करके सीधा हमारे पास लाना है, 5 लाख मिल जाएंगे।
5 लाख बस इतने से काम के?
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया?
27 साल बीत चुके हैं।
अबे 27 नहीं 28 साल यार, क्योंकि ये अपने मुंह से ही बोलता है।
93 के बाद आ जाए।
93 से 21 तक कितने साल हो गए? 28 हो गए। 28 28 28 28 28।